नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube परिवार rajasthan classes पर। आइए दोस्तों, वनपाल और वनरक्षक के लिए आज फिर से अपन हूबहू प्रश्न पत्र पढ़ने वाले। काफी मांग थी, काफी डिमांड थी, सर प्रश्न पत्र लेकर आइए एक बार एक बार फिर से। तो देखिए दोस्तों, लेकर आ चुका हूं हूबहू प्रश्न पत्र, जिसमें से आप कितने सही करेंगे। देखिए दोस्तों, आप इनमें से 35 क्वेश्चन भी सही करते ना तो भी आपका लेवल जो है, स्तर जो है अच्छा है, मैं बताऊंगा आपको। और दोस्तों हर भाई हर बहन लास्ट में आंसर जरूर देवे, आ, ये जो कमेंट जरूर करे, सर मेरे जो है इतने प्रश्न इनमें से सही हुए, आप अगर देख रहे हैं तो, तो। और दोस्तों अगर पूछा जाए कि भाई केवल और केवल ये क्या स्कोर के लिए है क्या? नहीं साहब, ये अति महत्वपूर्ण है एग्जाम की दृष्टि से। दोस्तों ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। आइए दोस्तों हूबहू प्रश्न को पढ़ते हैं, आज आप कितने सही करेंगे ये आपके ऊपर है, देखते हैं कौन क्या करते हैं। ठीक है, चलिए तो दोस्तों पहला प्रश्न दूं उससे पहले एक मोटिवेशन कोर्स के साथ शुरुआत करते हैं कि अपने काम में इस कदर से डूब जाओ। अपने काम में, काम चाहे दोस्तों वो होगा, काम तो वही होगा जो सफलता के लिए होगा। और दोस्तों देखिए, अपने काम में इस कदर से डूब जाओ कि सफलता के अलावा कुछ भी मंजूर ना हो। मेरे दोस्तों आइए मेरे साथ बने रहिएगा, इस सुपर फास्ट क्लास को पढ़ने वाले 30 से 35 मिनट में 50 क्वेश्चन कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। और एडवांस तो भाई साहब अपना एक टारगेट रहा है। दोस्तों पहला प्रश्न है, चूलगिरी के जैन मंदिर राज्य के किस जिले में अवस्थित है? और ये क्वेश्चन पढ़ूं उससे पहले दोस्तों राजस्थान GK इसके अंतर्गत ऐड है, इसके अंतर्गत इंडिया GK दोस्तों ऐड है, इसके अंतर्गत साइंस भी ऐड है, पर्यावरण भी ऐड है, और कुछ एक क्वेश्चन मेरे दोस्तों जो है इसमें किसके करंट GK के भी है। तो पूर्णतः आधारित है आपका मॉडल पेपर, हुबहू पेपर। देखिए चूलगिरी के जैन मंदिर राज्य के कौन से जिले में अवस्थित है, क्वेश्चन आपसे ये किया जा रहा है। जैसलमेर होगा, बीकानेर होगा, जोधपुर होगा या फिर जयपुर होगा। दोस्तों बिना टाइम वेस्ट के डी ऑप्शन को लॉक करेंगे। ठीक है, आप पूछेंगे सर इसका निर्माण जो है किसके समय में हुआ, तो दोस्तों यहाँ पर एक जैन आचार्य थे। कौन थे? जैन आचार्य थे, जिनका नाम था देशभूषण। क्या नाम था? देशभूषण के समय में इसका निर्माण हुआ। ठीक है, तो दोस्तों ध्यान रखना कि ये किसको समर्पित है, चूलगिरी के जैन मंदिर, ये भगवान पार्श्वनाथ को समर्पित है मेरे दोस्तों। क्या मूलतः मंदिर यहाँ पर पार्श्वनाथ का बना हुआ है, ध्यान रखना, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। अगला प्रश्न जैसा कि आपकी स्क्रीन पे है कि केंद्रीय भारतीय भाषा संस्थान कहाँ स्थित है, ये प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है। क्या केंद्रीय भारतीय भाषा संस्थान जो है ना बेंगलुरु में है, मैसूर में है, या फिर मुंबई में है, या फिर दिल्ली में है? मोस्ट क्वेश्चन है मेरे दोस्तों, लॉक करेंगे अपन सभी, मैसूर को लॉक करेंगे, बी ऑप्शन को। ठीक है, मैसूर में है दोस्तों केंद्रीय भाषा संस्थान जो है ना ये कहां पर है? मैसूर में। बोले सर मैसूर कहां पर है, तो देखिए दोस्तों मैसूर सभी को पता है कि सर ये तो जो है कर्नाटक में। आइए मेरे दोस्तों आगे बढ़ते हैं, नंबर तीन क्वेश्चन को देखते हैं। और नंबर तीन में ये पूछा जा रहा है आपसे कि 1931 के कराची अधिवेशन में मौलिक अधिकारों का ड्राफ्ट किसने तैयार किया था? मेरे दोस्तों राष्ट्रीय जो है आंदोलन से या फिर राष्ट्रीय जो गठित हुई थी संस्थाएं, उनसे संबंधित भी क्वेश्चन आज लिए हैं मैंने। तो 1931 के कराची अधिवेशन में मौलिक अधिकारों का ड्राफ्ट किसने तैयार किया था? जवाहरलाल नेहरू, आचार्य नरेंद्र देव, सुभाष चंद्र बोस या मौलाना अबुल कलाम आजाद। ए ऑप्शन बताने वाले हर भाई हर बहन का राइट आंसर हो जाएगा, ए ऑप्शन हो जाएगा। देखिए दोस्तों 1931 की जो है ना, ये कहाँ पर हुआ था? 1931 का अधिवेशन ये कराची में हुआ था। किसका दोस्तों? ये कांग्रेस का हुआ था, सभी को बताया, ठीक है। अब दोस्तों इसकी अध्यक्षता किसके द्वारा की गई थी? सरदार वल्लभ भाई पटेल द्वारा इसकी अध्यक्षता की गई। सरदार वल्लभ भाई पटेल द्वारा इसकी अध्यक्षता की गई। और दोस्तों इस अधिवेशन में मौलिक अधिकार और राष्ट्रीय जो है ना, राष्ट्रीय आर्थिक प्रोग्राम पर जो प्रस्ताव जो है पारित किए गए थे, जिसमें राइट आंसर आपका ए ऑप्शन हो जाएगा। चलिए साहब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपकी स्क्रीन पे। आज क्वेश्चन काफी न्यू होने वाले, इसीलिए मैंने आपको थंबनेल पे बताया कि 35 राइट कर लो, बहुत है। निम्न में से कौन सा संस्थान भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद आईसीएआर, दोस्तों आईसीएआर मतलब कि भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद, ये चीज ध्यान रखेंगे, ठीक है, तो द्वारा स्थापित नहीं है। इनके द्वारा कौन सा जो है संस्थान स्थापित नहीं है राजस्थान का? तो देखिए राज्य कृषि प्रबंधन संस्थान नहीं है, या फिर राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र नहीं है, या फिर मेरे दोस्तों ए और ब दोनों नहीं है, या उपरोक्त में से कोई नहीं। देखिए दोस्तों बहुत आसान है, मतलब कि बहुत आसान है ना। तो इसके द्वारा भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद आईसीएआर द्वारा दोस्तों ये बी जो है ना केवल और केवल कौन सा स्थापित किया गया? राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र सेवर भरतपुर स्थापित किया गया, जबकि ए ऑप्शन ये स्थापित नहीं किया गया। तो मतलब स्थापित नहीं किया जाने वाला था आपका ये हो जाएगा, ठीक है, सिंपल सी बात है। आगे बढ़े और अगले प्रश्न को देखते हैं। अगले प्रश्न को देखें दोस्तों, और अगला प्रश्न आता है आपकी स्क्रीन पे, किस जंगलों में, किस ज, किन जंगलों में 1932 में भारत की पहली बाघों की जनगणना हुई थी? भारत की पहली बाघों की जनगणना कौन से जंगलों में हुई थी मेरे लाडलों, ये आपको पूछा जा रहा है। काजीरंगा के, या फिर पलामू में, या फिर रणथंभौर, या फिर गिर। देखिए दोस्तों राइट आंसर आप सभी का होना चाहिए। पहले तो आपको ये पता होना चाहिए 1932 में भी पहली बाघों की जनगणना कौन से में, तो दोस्तों ध्यान रखना पलामू में, ठीक है। तो बी ऑप्शन को क्या किया जाएगा, लॉक किया जाएगा। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। आगे बढ़े और दोस्तों जो टाइगर रिजर्व के लिए जो है परियोजना चलाई गई वो कब से चलाई गई, वो 1973 से चलाई गई, ठीक है। तो ये चीज़ भी ध्यान रखना। राज्य में कुल कृषित क्षेत्रफल न्यूनतम किस जिले का है? देखिए दोस्तों कुल जो कृषित क्षेत्रफल है ना, कृषित क्षेत्रफल जो है ना ये न्यूनतम कौन से जिले में, आपको पता होगा कि भाई सर्वाधिक कहाँ पे है। मेरे दोस्तों कृषित क्षेत्रफल की बात करें तो सर्वाधिक जो है ये बाड़मेर में, लेकिन जब न्यूनतम का पूछ लिया जाए ना तो मेरे दोस्तों काफ़ी राज, काफ़ी जैसलमेर बता रहे नहीं साहब, यहाँ पे राइट आंसर आपका डी ऑप्शन हो जाएगा, राजसमंद होगा मेरे दोस्तों, क्या होगा, राजसमंद होगा, ठीक है। तो ये चीज़ भी ध्यान रखना, कृषि क्षेत्रफल न्यूनतम कहाँ पर है, राजसमंद में। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान दोस्तों यहाँ पर क्या पूछा जा रहा है कि दौरान अंग्रेजों ने भारतीय नेताओं को गिरफ्तार करने के लिए कौन सा ऑपरेशन चलाया था?
तो सिंपल सी बात है मेरे दोस्तों, ऑपरेशन रेंडर पेस्ट चलाया या ऑपरेशन जीरो आवर या फिर ऑपरेशन थंडरबोल्ट या फिर ऑपरेशन ब्लू स्टार। देखिए दोस्तों लास्ट तक बने रह के देखना है कि आपके कितने प्रश्न सही होते हैं। ये आज की क्लास बहुत अति महत्वपूर्ण है। तो राइट आंसर दोस्तों आपका हो जाएगा थंडरबोल्ट हो जाएगा। क्या ऑपरेशन थंडरबोल्ट चलाया गया था दोस्तों? आपको याद होगा भारत छोड़ो आंदोलन और अगस्त आंदोलन और सविनय अवज्ञा आंदोलन, ये सारे आंदोलन थे। इसको रोकने के लिए जो है अंग्रेजों ने भारतीय नेताओं को गिरफ्तार करने के लिए जो है ऑपरेशन थंडरबोल्ट चलाया था दोस्तों, ठीक है। और वैसे बात करें कि भी भारत छोड़ो आंदोलन तो दोस्तों 1942 सभी को पता है, ठीक है साहब। आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्न को देखते हैं। ऋषिकेश और ऋषभदेव पहाड़ियां क्रमशः किस जिलों में स्थित है? मेरे दोस्तों राजस्थान का क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि ऋषिकेश और ऋषि ऋषभदेव जो पहाड़ियां है ना क्रमशः किस जिलों में स्थित है। जैसे ऋषिकेश दोस्तों उदयपुर में है, या ऋषभदेव अजमेर में, या ऋषिकेश उदयपुर में, या फिर ऋषभदेव सिरोही में, या ऋषिकेश सिरोही में, या फिर ऋषभदेव उदयपुर में। इस प्रकार से ये आपको बताना है, ठीक है, क्रमशः आपको बताना है। तो मेरे दोस्तों राइट आंसर सिंपल सी बात है, आपको कौन सा पता है? ऋषभदेव की पहाड़ियाँ तो पता ही होगा। तो मेरे दोस्तों ये कहाँ पर? ये उदयपुर में। सिंपल सी बात है, राइट आंसर सी ऑप्शन हो जाएगा। ऋषिकेश कहाँ पर है? सिरोही में। बोले सर ऋषिकेश की कुल ऊंचाई कितनी है? मेरे दोस्तों मैं आपको बता चुका हूँ कि भाई ऋषिकेश जी की जो ऊंचाई है ना वो 1070 मीटर है। और दोस्तों उदयपुर में जो ऋषभदेव है ना, ऋषभदेव, इसकी ऊंचाई की मैं बात कर लूँ आपसे तो दोस्तों 400 मीटर है। कितनी है? 400 मीटर, ध्यान रखेंगे ना। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पे आता है। विश्व जल दिवस जो है मनाया जाता है, वो कब मनाया जाता है? मेरे लाडलो बहुत आसान प्रश्न है। विश्व जल दिवस मनाया जाता है और इसमें मुख्य उद्देश्य क्या होता है? इसमें मुख्य उद्देश्य ये होता है कि विश्व के सभी जो देश है वो स्वच्छ जल की उपलब्धता मतलब कि सुनिश्चित करें, मतलब कि स्वच्छ जल ही पिए, उसका ही उपयोग करें। विश्व जल दिवस दोस्तों राइट आंसर होगा 22 मार्च। जो भी प्यारे भाई बहन 22 मार्च बता रहे हैं उन सभी का राइट आंसर होगा। लॉक किया जाएगा इस क्वेश्चन को भी मेरे दोस्तों, साथ ही साथ काउंट करने आपको, बाकी आपको जो है किसी भी प्रकार के कमेंट जो है अनर्गल कमेंट नहीं करने हैं। अगला प्रश्न नंबर 10 में क्या पूछा जा रहा है? राजस्थान में निम्न में से कौन से जिले मुख्यतः बीहड़ प्रभावित है? बीहड़ दोस्तों कौन से नदी की से सर्वाधिक होती है? तो दोस्तों सभी को पता है चंबल नदी से बीहड़ और कंदरें सर्वाधिक होती है। अब मैं आपको एक तो बता चुका हूं कि भाई एक वो कौन सा जिला जहां पर सर्वाधिक होता है। अब इनमें से दोस्तों आपको निकालना है, बहुत आसान प्रश्न है, एक बार अगर पढ़ लिया ना। अजमेर भीलवाड़ा पाली नहीं होगा मेरे दोस्तों, भीलवाड़ा डूंगरपुर राजसमंद भी नहीं होगा, बांसवाड़ा डूंगरपुर जैसलमेर भी नहीं होगा। दोस्तों जब धौलपुर ऑप्शन में हो, फिर सवाई माधोपुर हो, चाहे कोटा हो, चाहे और भी कोई ऑप्शन हो, तो अपना लॉक हो जाएगा डी ऑप्शन मेरे दोस्तों। कोटा धौलपुर, और धौलपुर में सर्वाधिक है, उसके बाद आता है सवाई माधोपुर में, ठीक है। उसके बाद देखिए सबसे सर्वाधिक जो बीएड कहाँ पे, धौलपुर में, उसके बाद कहाँ पे, सवाई माधोपुर में, ठीक है। तो ये चीज़ें ध्यान रखिएगा। और उसके बाद दोस्तों करौली में भी है, ठीक है। अगला प्रश्न आता है आपकी स्क्रीन पे।
जालेश्वर महादेव स्थल कौन से अभ्यारण्य में अंतर्गत आते हैं? देखिए दोस्तों जालेश्वर जो महादेव मंदिर है ये कौन से जो है कौन से अभ्यारण्य के अंतर्गत आते हैं? जैसा कि बस्सी अभ्यारण्य में स्थित है, या बंद बेटा में, या राष्ट्रीय मरु उद्यान में, या केवला देव में। मेरे दोस्तों केवला देव में कैसे हो जाएगा? केवला देव में तो केवला देव स्वयं नाम से है मेरे दोस्तों। क्या केवला देव महादेव मंदिर ये स्वयं है यहाँ पर, तो यही सेम नाम है। तो जालेश्वर जो है ना मेरे लाडलो ये बस्सी अभ्यारण्य में कहाँ पर है? बस्सी अभ्यारण्य। बोले सर बस्सी अभ्यारण्य कहाँ पे है? तो मेरे दोस्तों चित्तौड़गढ़ में। कहाँ पर है? बस्सी अभ्यारण्य चित्तौड़गढ़ में। ये बंद बैठा दोस्तों भरतपुर है। राष्ट्रीय मरु उद्यान सभी को पता है जैसलमेर बाड़मेर है। ठीक है, आगे बढ़े, आइए मेरे दोस्तों आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न आता है, वर्तमान में महिला एवं बाल विकास जो है विभाग मंत्री जो है वो कौन है? देखिए दोस्तों यहाँ पर सुपर फास्ट कर रहे हैं, ठीक है। वर्तमान में महिला एवं बाल विकास विभाग मंत्री जो है ना वो कौन है? सिंपल सी बात है दोस्तों, निशा गुप्ता नहीं होगा, कमला बेनीवाल भी नहीं होगा, हरसिद्धि कौर भी नहीं होगा। राइट आंसर होगा सी ऑप्शन ममता भूपेश है ना। ममता भूपेश को अपन लॉक करेंगे यहाँ पे। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। अब अपन आगे बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन आपका करंट जीके का था मेरे दोस्तों। हरित क्रांति भारत की किस वर्ष में आरंभ की गई? मेरे दोस्तों हरित क्रांति भारत की किस वर्ष में आरंभ की गई, मतलब भारत के अंतर्गत हरित क्रांति को कब लाया गया? और दोस्तों सबसे पहले तो ये आप सभी को पता है कि हरित क्रांति के जो जनक कहे जाते हैं स्वामीनाथन कहा जाता है। स्वामीनाथन को क्या कहा जाता है दोस्तों? स्वामीनाथन को यह जो हरित क्रांति का जनक कहा जाता है। विश्व में दोस्तों बोरलॉग नॉर्मन को, नॉर्मन बोरलॉग को विश्व की हरित क्रांति का जनक कहा जाता है। दोस्तों ये चीज़ तो आपको पता ही है। सबसे पहले दोस्तों मैक्सिको में शुरुआत की गई थी, ठीक है, और दोस्तों उन्नीस सौ तैंतालीस में, ठीक है। लेकिन हरित क्रांति भारत में दोस्तों उन्नीस सौ छियासठ में की गई थी, कई बार बता चुका हूं। और दोस्तों उस समय पंचवर्षीय योजना जो थी वो कौन सी थी मैं लाड लूँ, वो तीसरी पंचवर्षीय योजना थी। कौन सी? तीसरी जी, तीसरी थी। और दोस्तों उन्नीस सौ इकसठ से उन्नीस सौ जो कि छियासठ तक चली थी, ठीक है। अब आगे बढ़े और दोस्तों सर्वप्रथम जो अपनाने वाला हरित क्रांति वो पंजाब और हरियाणा था। क्लियर ना? अगला प्रश्न है, मसाला बोर्ड भारत के किस शहर में स्थित है? बताइए साहब राइट आंसर। ये क्वेश्चन में आपका आ, शायद एक दो दिन की क्लास से ही जो उठाया है ये वाला क्वेश्चन, ठीक है, मसाला बोर्ड वाला। तो देहरादून होगा या शिमला होगा या फिर हैदराबाद होगा या फिर कोची होगा। काफी भाई बहनें भूल गए होंगे। मसाला बोर्ड मेरे दोस्तों कोची होगा। कोची कहाँ पर है? ये केरल में मेरे दोस्तों। कहाँ पर है? केरल में, सभी को पता है इसके बारे में। और दोस्तों जूट बोर्ड कहाँ पर है मेरे दोस्तों? जूट बोर्ड और चाय बोर्ड मेरे दोस्तों कहाँ पर है? ये कोलकाता में मेरे लाडलो। कहाँ पर है? कोलकाता में। ये चीजें भी साथ ही साथ ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न आता है, आइलैंड ऑफ ग्लोरी किस नगर को कहा जाता है?
देखिए दोस्तों आप बताइएगा आंसर पहले, तो फिर मैं आपको बता देता हूं। Island of glory, island of glory कौन से प्रदेश को कहा जाता है या कौन से नगर को कहा जाता है? कोची को, हैदराबाद को, जयपुर को, शिमला को। राइट आंसर मेरे दोस्तों जयपुर को करेंगे, अपने राजधानी को करने वाले, गुलाबी नगर को करने वाले दोस्तों इसी वैभव का द्वीप कहा जाता है, कहा जाता है ना वैभव का द्वीप, तो यही तो हो गया ना आइलैंड ऑफ ग्लोरी है। तो बिल्कुल जो है वैभव का द्वीप दोस्तों अगर याद है तो इंग्लिश में भी वो नाम याद रखिएगा दोस्तों, कहीं कभी भी है जो आपके लिए एक सवाल टपक सकता है, ठीक है। अब आप कहेंगे सर ये वैभव का द्वीप या आइलैंड ग्लोरी किसने कहा था? मेरे दोस्तों ये कहा था वो जो भौतिक शास्त्री हुए थे प्रसिद्ध, जिनका नाम था सीवी रमन। सीवी रमन ने कहा था मेरे दोस्तों, किसने? सीवी रमन ने कहा था कि जयपुर तो भाई साहब क्या है, आइलैंड ऑफ ग्लोरी है, वैभव का भी द्वीप है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरे कबूतर राजस्थान के कौन से अभ्यारण्य पाए जाते हैं? और दोस्तों ये क्वेश्चन मैंने उठाया है, पिछले एग्जाम्स में पूछा गया प्रश्न है, ठीक है। अब आप कहेंगे सर हरे कबूतरों को हारिल भी कहते हैं, वही है क्या? हाँ जी, हरे कबूतरों को अपन हारिल भी कहते हैं। और हरे हरे कबूतर दोस्तों सरिस्का में पाए जाते हैं, और सरिस्का मेरे दोस्तों ये कहाँ पर है? ये अलवर में, ठीक है। और इसके अलावा दोस्तों और भी पाए जाते हैं, अजमेर में भी ये हरे कबूतर पाए जाते हैं, जिसको स्थानीय भाषा में हारिल कहा जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, करौली जिला किसके उत्पादन के लिए सुप्रसिद्ध है? देखिए जरा ध्यान देना कि जो करौली जिला है ना किसके उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? संगमरमर के लिए, या फिर पीला पत्थर के लिए, या फिर काला पत्थर, या फिर लाल पत्थर। राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा आपका डी ऑप्शन, लाल पत्थर के लिए जो है ये प्रसिद्ध है। क्या करौली जिला किसके उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? लाल पत्थर के लिए प्रसिद्ध है मेरे दोस्तों, ठीक है। तो अच्छा क्वेश्चन है। अब मैं आपसे पूछूं कि भाई जो हरा संगमरमर जो है ना ये कहाँ का प्रसिद्ध है मेरे दोस्तों? ये ऋषभदेव का प्रसिद्ध है। कहाँ का? बोले सर ऋषभदेव कौन सा? वही उदयपुर वाला? हाँ जी वही, ठीक है। और दोस्तों अगर पूछा जाए कि भाई काला संगमरमर कहाँ का प्रसिद्ध है मेरे दोस्तों, काला संगमरमर, तो दोस्तों काला संगमरमर जो है ना ये है भैंस भैंस लाला का, ठीक है। तो अच्छा क्वेश्चन है, इसको भी आप सभी लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Kameng elephant, Kameng elephant reserve और देवमाली एलिफेंट रिजर्व किस प्रदेश में स्थित है? देखिए दोस्तों कामेंग जो एलिफेंट रिजर्व है ना ये, या फिर देवमाली एलिफेंट रिजर्व जो है ना, ये दोनों कौन से प्रदेश में स्थित है, ऐसा क्वेश्चन आपसे किया जा रहा है। सिंपल सी बात है, अरुणाचल प्रदेश को अपन लॉक करेंगे दोस्तों। किसको? अरुणाचल प्रदेश में कौन कौन से मेरे दोस्तों रट लेना, कौन से? एक तो देवमाली और एक कामेंग, ठीक है। कामेंग एलिफेंट रिजर्व और देवमाली, ठीक है, हो गया। आगे बढ़ते हैं, आइए अगला प्रश्न है, बीकानेर के गंगा निवास पब्लिक पार्क का उद्घाटन किसने किया था? मेरे दोस्तों ये क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट है। आप कहेंगे सर कब किया गया, तो दोस्तों आप कह रहे हैं ना कि सन याद नहीं रहता, कोई बात नहीं, धीरे धीरे अपन सारा कुछ सीख जाएंगे। तो नवंबर 1915, देखिए दोस्तों नवंबर 1915 में जो है इसका उद्घाटन होता है। किसके द्वारा मेरे दोस्तों? लॉर्ड हार्डिंग्स के द्वारा इसका उद्घाटन किया जाता है, ठीक है। तो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यान रखना। प्रवेश द्वार का नाम जो है ना क्वीन इम्प्रेस मैरी गेट है, क्वीन इम्प्रेस, इम्प्रेस मेरी गेट इसके मुख्य द्वार का नाम, मेरी गेट इसके मुख्य द्वार का नाम है मेरे दोस्तों। और ये है कहां पर? बीकानेर में। सिंपल सी बात है मेरे दोस्तों। अगला प्रश्न आता है, राष्ट्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी उद्यमशीलता एवं प्रबंधन संस्थान जो है ना ये कहां पर स्थित है मेरे दोस्तों? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। पूछा क्या जा रहा है, पूरा पूरी लाइन पढ़िए। राष्ट्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी उद्यमशीलता एवं प्रबंधन संस्थान किस जिले में, किस राज्य में स्थित है, ऐसा प्रश्न किया जा रहा है। देखिए जरा, तो राइट आंसर जो है अपन किसको लॉक करें, हरियाणा को या फिर राजस्थान को या आंध्र प्रदेश को या कर्नाटक को? मेरे दोस्तों हरियाणा को लॉक किया जाएगा। आप कहेंगे सर हरियाणा में कहां पर है ये बताइएगा हमें, तो दोस्तों ध्यान रखना हरियाणा में ये सोनीपत में। कहां पर है मेरे दोस्तों? सोनीपत में। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, लॉक कर दिया आप सभी ने, बहुत बढ़िया। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर देखिए दोस्तों, मारवाड़ में सामंत प्रथा का आरंभ किस शासनकाल में किया गया? देखिए दोस्तों जो सामंत प्रथा जो थी मारवाड़ की, मतलब कि मारवाड़ कौन सा क्षेत्र दोस्तों? जोधपुर के आसपास का क्षेत्र, और इसे दोस्तों मरुधर भी कहा जाता था, ठीक है। तो अच्छा क्वेश्चन है। इसे दोस्तों मादरे जांगला, पहले के नाम से मादरे जांगला कहा जाता था, ठीक है। अब देखिए दोस्तों कुरु जांगला किसे कहा जाता था? कुरु जांगला बीकानेर को कहा जाता था, ठीक है। तो ये चीजें ध्यान रखना। सामंत प्रथा का प्रारंभ किस शासनकाल में किया गया? तो दोस्तों लॉक होगा आपका राव कौन सा हो जाएगा? चूड़ा हो जाएगा, ठीक है। ए ऑप्शन को आप सभी लॉक करेंगे, ठीक है। और दोस्तों देखिए ये जो है ना ये वीरमदेव के पुत्र थे, प्रथम प्रतापी शासक माने जाते हैं, ये प्रथम प्रतापी शासक माने जाते हैं। और दोस्तों मांडू के सुल्तान से जीत कर जो है ना मंडोर को अपनी राजधानी बनाया था, मंडोर को अपनी राजधानी बनाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, मतलब कि पूर्णतः जो है ना वनरक्षक वनपाल पर आधारित आपके लिए ये प्रश्न पत्र पूर्णतः, जैसे ऐसा समझिए कि आज आपका जो है मानो कि पेपर हो रहा है। निम्नांकित वन श्रेणियों में से राजस्थान में किसके अंतर्गत सर्वाधिक प्रतिशत क्षेत्र आवर्ती है, आवृत है? मेरे दोस्तों निम्नांकित वन श्रेणियों में से राजस्थान में किसके अंतर्गत सर्वाधिक प्रतिशत वन क्षेत्र आवर आवृत है? तो कौन से वन है दोस्तों? यहाँ पर संरक्षित वन हो जाएगा, ठीक है। 2019 के अगर आंकड़ों की बात करें ना, I F S R, ठीक है, I S F R के आंकड़ों के अनुसार अगर बात करें ना, ये दोस्तों यहाँ से ये लिस्ट निकलती है, ठीक है। तो संरक्षित वन जो है ना कुल भौगोलिक क्षेत्र में दोस्तों पचपन पॉइंट छह चार जो है प्रतिशत जो है विस्तृत है, ठीक है। तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इसको आप सभी लॉक करिएगा। बाण गंगा किसकी सहायक नदी है? देखिए दोस्तों बाण गंगा जो है ना किसकी सहायक नदी है, ये क्वेश्चन आपसे किया जा रहा है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। अब कल किसी भाई ने जो है कमेंट किया था सर ये rajasthan classes पीछे काटा दो, क्यों भाई क्या दिक्कत हो रही है इससे? इससे मुझे तो कोई दिक्कत नहीं लग रही कि सर इसको तो हटा ही दो आप। फिर देखिए ये कोई दिक्कत ही नहीं कर रहा है ना, ये इसको हटा देंगे फिर आपको क्या पता चलेगा कि आप एक मतलब कि rajasthan classes पर है ना। चलिए तो देखिए दोस्तों, बाण गंगा किसकी सहायक नदी है? तो सिंपल सी बात है, यमुना की सहायक नदी है। ये जो राजस्थान की दूसरी बड़ी है जो कि यमुना की सहायक है, ठीक है। लेकिन ध्यान रखना कि पहली जो बड़ी नदी है ना वो कौन सी है मेरे दोस्तों? चंबल है, ठीक है। चंबल जो है यमुना की है, दूसरी बाण गंगा है दोस्तों, ठीक है, जिसे अपने और क्या नाम से अर्जुन की गंगा भी कहते हैं। दोस्तों अगर बात करें कि भाई इस ये जो है ना यमुना में कहाँ पर मिलती है, तो दोस्तों उत्तर प्रदेश में। बोले सर इसकी लंबाई कुल कितनी है? तो दोस्तों आप सभी को पता है कि 240 किलोमीटर कुल लंबाई है, लेकिन कुछ आंकड़ों के अनुसार इसमें 380 भी है, ठीक है। तो दोनों चीजें ध्यान रखना। आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न आता है, नामदफा राष्ट्रीय उद्यान किस प्रदेश में स्थित है? देखिए दोस्तों यहाँ पर प्रश्न ये किया जा रहा है, नामदफा जो है, नामदफा राष्ट्रीय उद्यान किस प्रदेश में स्थित है, ऐसा क्वेश्चन किया जा रहा है। सिंपल सी बात है दोस्तों। और राइट आंसर की बात करें तो इसकी स्थापना जो है ना 1974 में की, की गई राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना नामदफा की अरुणाचल प्रदेश में। मेरे लाडलो कहाँ पर है? अरुणाचल प्रदेश में। इसका क्षेत्रफल जो है ना लगभग दो हज़ार, 2000 के समीप जो है इसका क्षेत्रफल है दोस्तों। 2000 मतलब कि 2000 वर्ग किलोमीटर के समीप, ठीक है। उन्नीस सौ पचासी समथिंग है। तो दोस्तों ये चीज आप जरूर ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान सेवर जो कि भरतपुर में आपको बताने वाला था, लेकिन बताया नहीं क्योंकि मुझे पता था कि आंसर आपको देना है, उत्तर प्रश्न आपके लिए आने वाला है। देखिए राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र सेवर भरतपुर में कब स्थापित किया गया? तो राइट आंसर दोस्तों बी ऑप्शन को लॉक किया जाएगा, उन्नीस सौ तिरानवे, ठीक है। तो 20 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को दोस्तों देखिए अक्टूबर को जो है सही आंसर हो जाएगा आपका, ठीक है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, राइट आंसर उन्नीस सौ तिरानवे हो जाएगा। राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र सेवर में है, सेवर कहाँ पर? भरतपुर में दोस्तों, और ये 20 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को स्थापित किया गया। ठीक है साहब, आगे बढ़ते हैं। आगे आए तो दोस्तों वर्ल्ड वेटलैंड डे की शुरुआत कब की गई? वर्ल्ड वेटलैंड डे की शुरुआत कब की गई? आप कहेंगे सर इसमें से जो है ना ये वेटलैंड जो है इसमें हुआ क्या है? तो देखिए दोस्तों ये जो है ना हर साल 2 फरवरी को मनाया जाता है। कब? हर साल जो है ना ये 2 फरवरी को मनाया जाता है। बोले सर इसमें क्या है ऐसा? तो ध्यान रखना मेरे दोस्तों, इसकी जो है ना शुरुआत की गई ना, शुरुआत तो 1971 में की गई, ठीक है, लेकिन ध्यान रखना कि इसका जो उद्देश्य है ना वो है विलुप्त होती जो झीलें हैं, झीलें वगैरह हैं, तालाब वगैरह जो विलुप्त हो रहे हैं ना, उसको बचाना जो है यही जो है वर्ल्ड वेल वेटलैंड दिवस के रूप में जो है मतलब कि उसको संरक्षण देने के लिए ये मनाया जाता है मेरे दोस्तों। 2 फरवरी से स्टार्ट किया था, 1971 से स्टार्ट किया था, ठीक है। अब हर वर्ष जो है 2 फरवरी को मनाया जाता है मेरे दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान का वह जिला जहां उष्णकटिबंधीय शुष्क कंटीले वन पाए जाते हैं। आसान प्रश्न है।
बहुत इजी क्वेश्चन है मेरे दोस्तों, बहुत इजी क्वेश्चन है। राजस्थान का वह जिला जहां उष्ण कटिबंधीय शुष्क कटीले वन, कंटीले वन जो पाए जाते हैं। सिंपल सी बात है सर, यहाँ पर तो हम जैसलमेर कर ही लेंगे। अगर पूछा जाए कि भी ये कहाँ पर, तो दोस्तों शुष्क अगर पूछ लिया है तो फिर तो आपको पता ही है शुष्क मरुस्थलीय प्रदेश हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसे में भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि आर एस आर टी सी दोस्तों देखिए राजस्थान राज्य पथ परिवहन निगम की स्थापना किस वर्ष में की गई? बोले सर ये वर्ष तो हमें याद होने मुश्किल हो जाते हैं, लेकिन ध्यान रखना मेरे दोस्तों उन्नीस सौ छप्पन नहीं है, साठ भी नहीं है, उन्नीस सौ चौसठ हो जाएगा। राजस्थान राज्य पथ परिवहन निगम आर एस आर टी सी दोस्तों ये है जो सी ऑप्शन के साथ जाएगा। एक अक्टूबर को दोस्तों, एक अक्टूबर को जो है इसकी स्थापना होती है, ठीक है, उन्नीस सौ चौसठ में होती है। आइए दोस्तों अगला प्रश्न है, रामलाल व सुरजन जो है ना ये दो चित्रकार हुए थे, कौन सी शैली के चित्रकार हुए दोस्तों? देखिए रामलाल नाम से और सुरजन नाम से ये चित्रकार होते हैं, कौन सी शैली के चित्रकार हुए मेरे दोस्तों? कोटा शैली के या बूंदी शैली के या फिर जो है अजमेर शैली के या फिर उपरोक्त सभी। तो बिल्कुल सिंपल है दोस्तों, बूंदी शैली होगा। काफी भाई बहनों को ये क्वेश्चन नहीं आ रहा है, लेकिन ध्यान रखना बूंदी शैली, बूंदी शैली दोस्तों पशु पक्षियों वाली शैली कहा जाता है, ठीक है। पशु पक्षियों वाली शैली किसे कहा जाता है? तो बूंदी को ही कहा जाता है मेरे दोस्तों, ध्यान रखना ये चीज भी। आगे बढ़े, आइए मेरे साथ अगला प्रश्न है नंबर तीस में क्या किया जा रहा है आपसे दोस्तों। अगर पैंतीस से भी कम होना तो नर्वस नहीं होना है आपको, ठीक है, नर्वस नहीं होना है। तो देखिए बिलीगिरी रंगा मंदिर वन्य जीव अभ्यारण्य किस प्रदेश में स्थित है मेरे दोस्तों, ये आप सभी को बताना है, बहुत इंपॉर्टेंट है, जरा ध्यान देंगे। बिलीगिरी रंगा मंदिर वन्य जीव अभ्यारण्य किस प्रदेश में स्थित है? जैसा कि राइट आंसर होगा दोस्तों केरल नहीं होगा, तमिलनाडु भी नहीं होगा, नहीं, कर्नाटक, बिल्कुल कर्नाटक के अलावा कोई आंसर बता रहे तो खोटा बता रहे, बिल्कुल साहब है ना। दोस्तों देखिए इसकी स्थापना की बात करें उन्नीस सौ चौहत्तर में इसकी स्थापना होती है, पाँच सौ चालीस वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। कितने? पाँच सौ चालीस वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ। बोले सर आज आप इतने सुपर फास्ट, अरे साहब ज्यादा क्वेश्चन है, हर भाई हर बहन को समर्पित होगी ये क्लास, और सुपर फास्ट तो इसलिए कर रहे हैं कि मॉडल पेपर है, आपका समय भी खराब खराब ना हो, जल्दी मतलब कि कितना समय में कर सकते हैं, और विथ एडवांस है ना, विथ एडवांस। देखिए दोस्तों राज्य में वर्षा के कम होने के प्रमुख कारण क्या है? वर्षा का कम होने का प्रमुख कारण क्या है अपने राजस्थान का? वनों का विनाश प्रमुख कारण मेरे दोस्तों। देखिए ये भी है, ये भी है, मैं मानता हूं, लेकिन जो प्रमुख कारण है ना, अगर उपरोक्त सभी मेरे दोस्तों अगर नहीं दिया है तो राइट आंसर आपका डी ऑप्शन होगा, अरावली का मानसून की दिशा के समानांतरण फैला होना मेरे दोस्तों सबसे प्रमुख कारण ये होगा। हम कंफ्यूज होते हैं वहां पर, ठीक है, लेकिन कहा भाई बने सी भी बता रहे, ऐसा नहीं होगा। तो दोस्तों राइट आंसर अगर ये ना हो के सारे के सारे इसमें दे देते, फिर डी ऑप्शन दे देते ना, तो उपरोक्त सभी का, तो फिर आप कर सकते थे। आगे बढ़े, आइए मेरे दोस्तों अगला प्रश्न है, राजस्थान में वनस्पति घी की पहली मिल कहां स्थापित की गई? राजस्थान में वनस्पति घी की पहली मिल जो है कहां स्थापित की गई? आपको मैंने ऐसा नहीं पूछा कि भाई कब स्थापित की, नहीं तो आप कंफ्यूज होते हैं। तो दोस्तों ध्यान रखना उन्नीस सौ चौंसठ में स्थापित की। कब? उन्नीस सौ में, ठीक है। तो ध्यान रखना, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। और आ, दोस्तों अभी अपने पढ़ा कि राज्य पथ परिवहन निगम, जो राजस्थान राज्य पथ परिवहन निगम है ना, आरएसआरटीसी, उसकी स्थापना भी उन्नीस सौ चौसठ में हुई। तो दोस्तों इस प्रकार से आपको ध्यान रखना कि जो आरएसआरटीसी की और वनस्पति की, की दोनों की उन्नीस सौ चौसठ में होती है, ठीक है। तो डी ऑप्शन आप सभी का राइट आंसर होगा, यहाँ पर कोई गलत नहीं करे, मुझे पता है बिल्कुल साहब। अगला प्रश्न है, कार्बन लेवी क्या है? देखिए दोस्तों जो ये कार्बन लेवी है ना, ये क्या है? देखिए जेट और, और जेट और लगने वाला कर, पेट्रोल पर लगने वाला कर, या फिर कार्बन ईंधन पर लगने वाला कर, या फिर इनमें से कोई नहीं। जो दोस्तों कार्बन लेवी है ना, ये कार्बन ईंधन पर लगने वाला एक प्रकार का कर है, टैक्स है, ठीक है। तो राइट आंसर कौन सा होगा? सी ऑप्शन हो जाएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नया क्वेश्चन है आप सभी के लिए। शिवाजी का अष्टप्रधान में कौन शामिल नहीं था? मेरे लाडलों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। जो शिवाजी ने अष्टप्रधान चलाए थे मेरे दोस्तों, क्या अष्टप्रधान चलाए थे ना, तो ये अष्टप्रधान जो था इनकी क्या था, अष्टप्रधान ये गठन था दोस्तों, अष्टप्रधान का गठन किया जिससे कि इनकी समिति थी ये और यही प्रशासन चलाती थी, ठीक है। तो शिवाजी का जो अष्टप्रधान था ना, इनमें से कौन शामिल नहीं था अष्टप्रधान में? मेरे दोस्तों मैं आपको बता दूं, अष्टप्रधान में एक तो प्रधानमंत्री शामिल थे, कौन से? एक तो प्रधानमंत्री शामिल थे, एक दोस्तों अमात्य शामिल थे, क्या एक तो अमात्य शामिल थे, एक सचिव थे मेरे दोस्तों, ध्यान रखना मैं जो लिख रहा हूं ना यही है, ठीक है। एक मंत्री थे और एक मेरे दोस्तों थे अपने सेनापति, और, और कौन थे दोस्तों, और सुमंत थे, क्या नाम से? सुमंत नाम से थे, और न्यायाधीश भी थे, ठीक है। कौन थे? न्यायाधीश। तो कितने हो गए मेरे दोस्तों? देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात, एक और था जिसका नाम था पंडित राव, ठीक है, पंडित राव। तो दोस्तों ये चीजें जो है देखिए आठ हो जाते हैं ये, ठीक है। अब जो ये आठ है ना मेरे दोस्तों, आठ में से अब आप देख लीजिएगा कि इसमें कौन सा नहीं है मेरे दोस्तों, वकील नहीं है, ठीक है, वकील नहीं है, बिल्कुल जो है राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा। आगे बढ़े दोस्तों और अगले प्रश्न को देखते हैं। अगले प्रश्न की बात करें दोस्तों, देखिए यहाँ पर वकील नहीं था, वकियानाविस और मजूमदार, ये दोस्तों उसी के नाम थे, इसी के नाम है, ठीक है। तो अगला प्रश्न दोस्तों आपकी स्क्रीन पे दे रहा हूं, ठीक है। और दोस्तों ध्यान रखना कि जो ये नाम है ना, ये इनके अन्य नाम है, ठीक है, इनके अन्य नाम है, तो ये चीज भी आप जरूर से जरूर ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, निम्न में से कौन सा फल राजस्थान में मुख्यतः सिरोही जिले द्वारा उत्पादित किया जाता है? आसान प्रश्न है मेरे दोस्तों, कई बार बता चुका हूं। कौन सा फल जो है राजस्थान मुख्यतः जो है सिरोही जिले द्वारा उत्पादित किया जाता है? सिंपल सी बात है, बी ऑप्शन लॉक हो जाएगा, ठीक है। और दोस्तों आगे बढ़ें और बी ऑप्शन को लॉक करेंगे। और सबसे पहले दोस्तों जो अपने जो सेब उगाई गई थी ना राजस्थान में, कहां पर? माउंट आबू में उगाई गई थी दोस्तों, ये चीज भी आपको ध्यान होनी चाहिए, ठीक है। दोस्तों नंबर सत्तीस क्वेश्चन भी आपकी स्क्रीन पे, भारत विभाजन के विरोध में तीन जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को किसने काला दिवस के रूप में मनाया था? भारत विभाजन के विरोध में तीन जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को किसने जो है काला दिवस के रूप में मनाया था? कांग्रेस नहीं होगा, फॉरवर्ड ब्लॉक भी नहीं होगा दोस्तों, सी ऑप्शन हो जाएगा, हिंदू महासभा हो जाएगा। क्या? हिंदू महासभा हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है। अगर हम बात करें हिंदू महासभा की तो दोस्तों इसकी स्थापना हुई थी 1915 में। बोले सर किसके द्वारा की गई थी? तो दोस्तों मदन मोहन मालवीय के द्वारा की गई थी। किसके? मदन मोहन मालवीय के द्वारा इसकी स्थापना की जाती है हिंदू महासभा की 1915 में, ठीक है। पेन सही नहीं चल रही है, आप ध्यान से सुन लेना। अगला प्रश्न आता है मेरे दोस्तों 424 ईस्वी का नगरी शिलालेख में किसका उल्लेख हमें मिलता है? देखिए दोस्तों ये क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप सभी लॉक कर देंगे, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। अगर बात की जाती है तो राइट आंसर अपन करेंगे, शिव पूजा को नहीं करेंगे, महावीर पूजा को भी नहीं करेंगे, विष्णु पूजा का उल्लेख इसमें मिलता है मेरे दोस्तों। आप कहेंगे सर शिलालेख ये कहाँ का है? तो दोस्तों चित्तौड़गढ़ का है। बोले सर इसमें भाषा और जो लिपि, तो दोस्तों संस्कृत और नागरी लिपि, ठीक है, ध्यान रखना। ये अजमेर में, अजमेर में जो है अब है जो स्थापित है, ठीक है, मतलब कि अजमेर में ये अब है जो अजमेर संग्रहालय में पड़ा है, ठीक है, चलो सुरक्षित पड़ा है। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न दोस्तों कुन्नूर पर्वतीय जो है ना ये क्षेत्र, ये नगर जो है पर्वतीय नगर है, ठीक है। कुन्नूर क्या है? पर्वतीय नगर है, ये किस राज्य के अंतर्गत आते हैं, ऐसा प्रश्न किया जा रहा है। तो दोस्तों कुन्नूर जो है ना ये आपका केरल नहीं होगा, मध्य प्रदेश भी नहीं होगा, हिमाचल प्रदेश भी नहीं होगा, ए ऑप्शन तमिलनाडु हो जाएगा, ठीक है। एक दोस्तों जो पेरियार नाम से आता है, पेरियार नाम से, वो आपका केरल में आता है। क्या केरल में कौन सा आता है? पेरियार नाम से आता है मेरे दोस्तों। और हिमाचल प्रदेश में कौन सा आता है मेरे दोस्तों? ये मंडी नाम से जो आता है वो हिमाचल प्रदेश में आता है। मंडी जो है ना ये हिमाचल प्रदेश में आता है, पर्वतीय प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जलवायु दशाओं एवं कृषिगत उत्पादन के आधार पर राजस्थान को कितने कृषि जलवायु क्षेत्रों में बांटा गया है? दोस्तों ये क्वेश्चन कई बार आपकी स्क्रीन पे भी आया है और कई बार आपके पेपर में भी पूछा गया है। जलवायु दशाओं एवं कृषिगत उत्पादन के आधार पर राजस्थान को कितने कृषि जलवायु क्षेत्र में विभक्त किया गया है? दोस्तों 10 जलवायु क्षेत्र में विभक्त किया गया है। कितने? 10, ठीक है। आगे बढ़े, आइए मेरे दोस्तों अगला प्रश्न मैं आपको दे रहा हूं आपकी स्क्रीन पे नंबर 40, महाबलेश्वर खांडला पंचगनी पर्वतीय प्रदेश किस राज्य के हैं? महाबलेश्वर खांडला पंचगनी पर्वतीय प्रदेश। देखिए एक तो महाबलेश्वर, एक खांडला, एक पंचगनी, ये पर्वतीय प्रदेश जो है या फिर आप कह सकते हैं पर्वतीय नगर कौन से राज्य के हैं मेरे दोस्तों? बस इतना सा बताना है। तमिलनाडु नहीं होगा मेरे दोस्तों, महाराष्ट्र हो जाएगा। आपको याद होगा दोस्तों मैंने आपको बताया था लोनावाला, लोनावाला मेरे दोस्तों कहां पर है? लोनावाला महाराष्ट्र में है। फिर तो महाबलेश्वर, खांडला और पंचगनी ये भी है जो कहां पर है? ये भी महाराष्ट्र में ही है। आगे बढ़े, चलो साहब आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आता है, भारत में एकमात्र मटमैला ज्वालामुखी किस स्थान पर स्थित है? देखिए दोस्तों ये आज का पेपर जो है ना हूबहू आपके लिए ही लेकर आ गया हूं, ठीक है। भारत में एकमात्र मटमैला ज्वालामुखी किस स्थान पर स्थित है? तो लॉक होगा मेरे दोस्तों कौन सा? बारा टांग द्वीप। कौन सा हो जाएगा? बारा टांग द्वीप हो जाएगा, जो कि कहां पर है? अंडमान निकोबार द्वीप के समीप है दोस्तों वहां पर, ठीक है।
तो राइट आंसर हो जाएगा आपका ए ऑप्शन। ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। और दोस्तों इसे स्थानीय भाषा में जल की भी कहा जाता है। क्या? स्थानीय भाषा में जल की भी कहा जाता है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। अब अपन आगे बढ़ेंगे और अगले प्रश्न को देखेंगे। अगला प्रश्न भी आपकी स्क्रीन पे कि भाई जो कन्यागिरी पर्वत है किस योगी पुरुष की तपोभूमि है? मेरे दोस्तों कई बार ये क्वेश्चन करवा चुका हूं, रात्रि की क्लास में भी करवा चुका हूं। बोलिए, मैंने ये नहीं बताया कि भाई कन्यागिरी पर्वत है वो, ठीक है। तो दोस्तों किस योगी पुरुष की तपोभूमि, जहां पर मैं आपको बता दूं सिरे मंदिर है मेरे दोस्तों, कल रात्रि की क्लास में पढ़ा अपन है। कहां पर है ये सिरे मंदिर दोस्तों? ये कहां पर है? ये जालोर में। सिरे मंदिर कह सकते हैं, शिव मंदिर कह सकते हैं। इसके दोस्तों पुनर्निर्माण की बात करें तो मान सिंह ने इसका पुनर्निर्माण करवाया था। किसकी कृपा से? आयस देवनाथ की कृपा से करवाया था, ठीक है। तो दोस्तों ध्यान रखना यहाँ पे राइट आंसर बी ऑप्शन हो जाएगा, योगी जालंधरनाथ। अब सभी सही करें, बहुत बढ़िया। अगला प्रश्न है, जो तत्व ऑक्सीजन पर प्रतिक्रिया नहीं करता वह कौन सा तत्व है? जो तत्व ऑक्सीजन पर प्रतिक्रिया नहीं करता वह कौन सा तत्व होगा दोस्तों? क्लोरीन नहीं होगा, आयोडीन भी नहीं होगा, हीलियम हो जाएगा मेरे दोस्तों। सी ऑप्शन को लॉक किया जाएगा। क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन। जो तत्व ऑक्सीजन पर प्रतिक्रिया नहीं करता वह हीलियम तत्व हो जाएगा, ठीक है। ओके साहब, आगे बढ़ते हैं। नंबर 44 में क्या पूछा जा रहा है, जरा ध्यान देंगे। देखिए दोस्तों ये कि राजस्थान का कौन सा शहर राष्ट्रीय विरासत शहर विकास एवं संवर्धन योजना में शामिल किया गया? ऐसा कौन सा शहर है राजस्थान का, कौन सा शहर राष्ट्रीय विरासत शहर विकास एवं संवर्धन योजना में शामिल किया गया? मेरे दोस्तों लॉक करेंगे अपन अजमेर को, क्योंकि ये क्वेश्चन भी मैं आपको कई बार बता चुका हूं मेरे दोस्तों। अब अपन आगे बढ़ेंगे, अगले प्रश्न को देखेंगे। सुंदर वन जो है निम्नलिखित में से किस प्रकार के वन पाए जाते हैं? देखिए दोस्तों सुंदर वन में जो है ना निम्नलिखित में से कौन से वन के प्रकार पाए जाते हैं? इनमें से देखिए उत्तम उदाहरण जो है ना कौन से है? शुष्क वन है। देखिए वन तो पाए जाते हैं लगभग, लेकिन इनमें से जो उत्तम उदाहरण है वो कौन सा है? तो शुष्क वन होगा नहीं, पर्णपाती भी नहीं होगा, ज्वारीय वन होगा मेरे दोस्तों। क्या हो जाएगा? ज्वारीय वन हो जाएगा। और दोस्तों आपको याद होगा कि ये जो ज्वारीय वन है ना कहाँ कहाँ पे? गंगा है, महानदी है, गोदावरी और कृष्णा, इन नदियों के डेल्टाओं में स्थित होते हैं। और इसी वनों में दोस्तों मैंग्रोव पाए जाते हैं। क्या? मैंग्रोव इसी वनों में पाए जाते हैं। ये भी एक वनस्पति मेरे दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना। और अगला प्रश्न है, राज्य की कुल जनसंख्या का लगभग कितने प्रतिशत मरुस्थलीय भाग है मेरे लाडलो, ये आपको बताना है। राज्य की कुल कितने जनसंख्या का, कुल जनसंख्या का जो लगभग कितने प्रतिशत मरुस्थलीय भाग है? तो मेरे दोस्तों जनसंख्या पूछा है आपको, क्षेत्रफल नहीं पूछा है। अगर क्षेत्रफल पूछा होता ना तो, तो आप कर लेंगे ए ऑप्शन, कोई बात नहीं। लेकिन दोस्तों आपको पूछा है जनसंख्या 40% है, ठीक है, 40 है। अगर दोस्तों ध्यान रखना, ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है। अब इसके अंतर्गत कुल 12 जिले आते हैं दोस्तों, मरुस्थलीय सम, जो है मरुस्थलीय संभाग ही मान लीजिए, भाग मान लीजिए, 12 जिले आते हैं इसके अंतर्गत, ठीक है। दोस्तों अगला प्रश्न है, चमेरा बांध किस राज्य अथवा केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है?
चमेरा बांध जो है किस राज्य अथवा केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? पुडुचेरी या फिर उत्तर प्रदेश या हिमाचल प्रदेश या फिर झारखंड। राइट आंसर आप सभी का होगा मेरे दोस्तों सी ऑप्शन। चमेरा बांध जो है ना किस राज्य अथवा केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? हिमाचल प्रदेश में स्थित है, ठीक है। और दोस्तों ध्यान रखना है हिमाचल प्रदेश के चंबा जिले में स्थित है। कौन से जिले में? चंबा जिले में स्थित है। रावी नदी पर बना हुआ है मेरे दोस्तों, ध्यान रखना रावी नदी पर बना हुआ है। अब इससे आसान और क्या होगा मेरे दोस्तों। अगला प्रश्न है नंबर अड़तालीस, सिंधु नदी की कौन सी सहायक नदी मानसरोवर झील से निकलती है? ऐसी देखिए सिंधु की ऐसी कौन सी नदी होगी जो मानसरोवर झील से निकलती है मेरे लाडलो, ये बताना है। व्यास, झेलम, सतलज या फिर रावी। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर आपका जो होगा ना ये तिब्बत में है ना, तिब्बत में मानसरोवर झील से निकलती है, ध्यान रखना। आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्न को देखते हैं, ठीक है। तो बिल्कुल जो है सतलज नदी हो जाएगा सी ऑप्शन, ठीक है। और दोस्तों ये जो नदी है ना भारत में हिमाचल प्रदेश में किन्नौर जिले में जो है ना एक नाम है शिपकी दर्रा, वहां से जो प्रवेश करती है, शिपकी दर्रे से प्रवेश करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है नंबर उनपचास, मंगल शब्द किस प्रकार की वनस्पति के लिए इस जो है इस्तेमाल किया जाता है? क्या इस्तेमाल किया जाता है? देखिए मंगल जो है ना ये किस प्रकार की वनस्पति के लिए इस्तेमाल किया जाता है मेरे लाडलों, मैंने आपको अभी बताया, अभी बताया जो कि दोस्तों वनस्पति जो है ये मैंग्रोव हो जाएगा सी ऑप्शन, जो कि नदी डेल्टा के रूप में वहां पर पाया जाता है, ठीक है। तो दोस्तों ये क्या होती है, एक झाड़ीनुमा पौधा होता है, ठीक है। और इस प्रकार की जो वनस्पति होती है ना वो दलदल युक्त स्थानों पर ही पाई जाती है, ठीक है। और जैसे कि भारत में सुंदर वन में मैंग्रोव पाए जाते हैं, मैंने अभी अभी आपको बताया, ठीक है साहब, हो गया क्लियर, सी ऑप्शन भी। अगला प्रश्न है दोस्तों, अपने 35 मिनट में सुपर फास्ट कर लिया है साहब, बिल्कुल जैसा कि मैंने आपको बताया 30 से 35 मिनट में कंप्लीट करेंगे, कंप्लीट भी हुआ है। देखिए दोस्तों सुपर फास्ट इतनी थी। राजस्थान में लोहरिया खनन क्षेत्र निम्नलिखित में से किस जिले में है? राजस्थान में लोहरिया जो खनन क्षेत्र है किस हाँ किस जिले में है? बिल्कुल दोस्तों ध्यान रखना। सावला कहां पर है मेरे दोस्तों? सावला कहां पर है? आप कहेंगे सर सावला क्षेत्र तो डूंगरपुर में, तो लोहरिया भी वहीं पे है दोस्तों। क्या लोहरिया भी वहीं पे है? तो ध्यान रखना डी ऑप्शन हो जाएगा लॉक। अब बताइए जल्दी से आपके आंसर जो है कितने राइट हुए, कितने प्रश्न जो है राइट हुए आपके, कितनों के आंसर आपने सही से दे दिए हैं। जरूर अपना स्कोर बताइएगा दोस्तों। और बधाई हो, धन्यवाद आप सभी को कि आपने लास्ट तक इस क्लास को देखा। दोस्तों अगर कोई प्यारे भाई बने पहली बार है ना चैनल पर, तो उनको rajasthan classes के नंबर दे रहा हूँ, वे है ना वे rajasthan classes पर मैसेज कर लेना, ठीक है। ये व्हाट्सएप नंबर है, इस पर मैसेज कर लेना ताकि आपको ग्रुप वगैरह में जोड़ लिए जाएंगे। सुबह 9 बजे क्लास होती है दोस्तों, ये जो अभी क्लास चल रही है सुबह 9 बजे, ठीक है। अब एक 6 बजे रात्रि शाम के टाइम क्लास होगी और उसके बाद 8:40 पर भी क्लास हो जाएगी, ठीक है। तो ये क्लास का टाइम है मेरे दोस्तों। टेलीग्राम का लिंक भी डिस्क्रिप्शन दे रखा है अगर कोई ज्वाइन करना चाहे तो। और दोस्तों आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद, आपने सुपर फास्ट क्लास को इतनी शिद्दत के साथ पढ़ा, जिन्होंने भी पढ़ा धैर्य के साथ पढ़ना जरूरी है साहब, और जिनका धैर्य लाजवाब है उनकी मेहनत जिनका धैर्य लाजवाब है ना, उनकी सफलता का पूछो मत, उनको सफलता इतनी कड़ी मिलेगी कि पूछो मत, है ना। चलिए तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो है किसके कितने राइट हुए हमें बाहर आके ज़रूर बताएं, और आप सभी का तहे दिल से आभार, धन्यवाद दोस्तों। और इसी प्रकार मैं आपको हर वीक में जो है दोस्तों एक वीक में एक मॉडल पेपर देने की कोशिश करूंगा, क्योंकि अपनी जो है सुबह की दोस्तों क्लास में क्या चलता है आप सभी को बताएं। सुबह की क्लास में तो हम है जो इंडिया GK को टॉपिक वाइज पढ़ रहे हैं, लेकिन दोस्तों एक हफ्ते में एक मॉडल पेपर देना अनिवार्य बन जाता है ना। तो चलिए दोस्तों, उम्मीद करूंगा क्लास अच्छी लगी होगी। क्लास के बारे में जरूर बताइएगा, बाहर आके कमेंट सेक्शन में शेयर करना मत भूलना, शेयर जरूर करना मेरे लाडलो। बहुत ही अच्छे क्वेश्चन थे, आप सभी का आभार। अब ये बताओ 35 राइट हुए कि नहीं हुए? 35 हो गए तो बहुत बढ़िया, अगर कम हुए तो टेंशन ना लीजिए, अभी एग्जाम बहुत दूर है, लेकिन उससे पहले अपन तैयारी ऐसी, तैयारी की ऐसी धार लगा देंगे तो पूछिए मत, है ना। अगर आप रेगुलर बने रहते हैं तो मैं यहाँ पे गारंटी लेता रहूँगा, आप क्लास में नहीं आएंगे तो, तो वो गारंटी काम की नहीं है ना। तो चलिए दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत आभार। जय हिंद, वंदे मातरम।